हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने चैनल study IQ premium में। आशा करता हूं आप सब लोग अच्छे होंगे। और आज हम लेने वाले हैं हिंदी क्विज का छठा पार्ट। तो जिसने हमारा चैनल subscribe नहीं किया है वो चैनल को subscribe कर ले और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और लाइक करें। Telegram चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लें, उसका लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्रोवाइड हो जाएगा, वहाँ से जाके आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। उससे संबंधित जो भी हम जानकारी हम देना चाहते हैं, किसी भी जानकारी को हम अगर आपको प्रोवाइड करना चाहते हैं तो उसको हम अपने Telegram चैनल पर प्रोवाइड करते हैं और सभी वीडियो के पीडीएफ वहाँ पे उपलब्ध कराते हैं, तो उसको ज्वाइन ज़रूर कर लें, ठीक है। और चैनल को subscribe ज़रूर कर लें। तो चलिए चलते हैं अपने क्वेश्चनों की तरफ, लेते हैं पहला क्वेश्चन और अपना स्कोर ज़रूर चेक करें कि आप कितने सही कर पा रहे हैं, ठीक है। तो देखिए पहला क्वेश्चन लेंगे। पहला है आपका, निम्न में से अल्प प्राण वर्ण कौन सा है? तो देखिए ऑप्शन आपके सामने है ए बी सी डी, इनमें से कौन सा है जो आपका अल्प प्राण वर्ण है? तो दो इसमें अल्प प्राण वर्ण दे रखे हैं, तो ये कौन से हैं दो सही इसमें, तो आप राइट आंसर टिक करेंगे। तो देखिए इसका राइट आंसर होगा बच्चों ऑप्शन सी, जो क ग हैं ये एक अल्प प्राण वर्ण है। आप जब इसे बोलेंगे तो आपको लगेगा कि इससे कम, मतलब कम घर्षण इससे हो रहा है। अगर इन अन्यथा अन्य और शब्दों को बोलेंगे तो घर्षण ज़्यादा होगा। तो इन्हीं को अल्प प्राण और महाप्राण कहते हैं। जिनमें ज़्यादा जोर लगाना पड़ता है बोलने में तो उनको महाप्राण बोलते हैं, और जिनमें कम जोर लगाना पड़ता है बोलने में उनको आप अल्प प्राण में रखते हैं, ठीक है। तो जो आपका सी ऑप्शन होगा इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा शब्द शुद्ध है? तो एक शब्द इसमें शुद्ध है और तीन अशुद्ध है। तो शुद्ध शब्द को आपको छांटना है, तो राइट आंसर टिक करेंगे। ए भस्म, बी हिंदू, सी चिन्ह या डी प्राण। तो कौन सा इसमें राइट आंसर होगा? तो देखिए इसका राइट आंसर जो होगा डी ऑप्शन प्राण। जो प्राण है आपका ये शुद्ध लिखा हुआ है, और जो आपके भस्म, हिंदू और चिन्ह है ये आपके अशुद्ध लिखे हुए हैं, ठीक है। राइट आंसर आपका डी होगा। चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर बच्चों, इनमें से कौन से शब्द अशुद्ध है? तो सब अशुद्ध जो शब्द है आपको वो छांटना है, तो आप बाकी जो तीन होंगे उनकी वर्तनी सही होगी इसमें, ठीक है। तो ऑप्शन आपके सामने है, ए कलश, बी पुण्य, सी रसायन रसायन या डी कल्याण। तो राइट आंसर टिक करना है आपको, अशुद्ध शब्द को छांटना है, ठीक है। आप समझ गए होंगे कौन सा है इसमें अशुद्ध शब्द। तो देखिए इसका राइट जो आंसर है ऑप्शन बी पुण्य, जो पुण्य लिखा हुआ है बी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। और रसायन जो है ये भी सही है, ये दूसरे टाइप से लिखा हुआ है, आप इसे रसायन ना माने, ये रसायन लिखा हुआ है, ठीक है। और कल्याण, कलश, ये सभी राइट आंसर है। और अशुद्ध शब्द जो है आपका पूर्ण है, ठीक है।
चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन से युग्म शब्द गलत है? तो इनमें से दो युग्म दे रखे हैं, दो दो शब्द हैं इसमें, इसमें से युग्म जो शब्द गलत है उसको आपको छांटना है। तो कौन सा इसमें राइट आंसर होगा, टिक करेंगे। देखिए ए है नशा मंद, बी निशान चिन्ह, सी नगर शहर, डी नारी और स्त्री। तो राइट आंसर आप टिक करेंगे, समझ गए होंगे कौन सा आंसर इसमें सही होगा। तो देखिए इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन बी निशान चिन्ह, जो शब्द है युगम शब्द गलत है, ठीक है, ये जो है आपका गलत होगा। ओके, चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, संधि कितने प्रकार की होती हैं? तो संधि आप देखेंगे इसमें कितने प्रकार की होती हैं। ए एक प्रकार की, बी दो प्रकार की, सी तीन प्रकार की या डी सात प्रकार की। तो राइट आंसर टिक करेंगे, कौन सा इसमें राइट आंसर होगा। तो देखिए बच्चों इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, जो संधि होती है आपकी तीन प्रकार की होती हैं, ठीक है, याद रखेंगे आप, ये डायरेक्ट क्वेश्चन आपसे पूछ लिए जाते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, दिए गए शब्दों में शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? तो शुद्ध वर्तनी आपको छांटनी है इसमें से। तो सबरे सुसुप्ति लिखे हुए हैं ये, तो इनमें से कौन सा शुद्ध है लिखा हुआ, तो उसको आपको छांटना है। तो राइट आंसर टिक करेंगे अपना, ऑप्शन आपके सामने ए बी सी डी, कौन सा इसका राइट आंसर होगा। तो देखिए इसका राइट आंसर जो होगा बच्चों ऑप्शन सी, सुसुप्ति जो सी में लिखा हुआ है ये इसकी शुद्ध वर्तनी होगी, ठीक है, याद रखेंगे, ये कई बार एग्जामों में पूछा गया है। सुसुप्ति सी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। अगले क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले हमारे चैनल को लाइक और subscribe जरूर कर लें फ्रेंड्स। अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक ज़रूर करें और शेयर ज़रूर करें, ठीक है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगला क्वेश्चन है, दिए गए शब्दों में शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। तो शुद्ध वर्तनी आपको छांटनी है, ऑप्शन आपके सामने है A B C D, option आपके सामने है, टिक करेंगे अपना राइट आंसर। तो देखिए इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन सी स्रोत, जो स्रोत लिखा हुआ है ऑप्शन सी में ये शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है, ठीक है, ये शुद्ध लिखा हुआ है और जो ए और बी और डी आपके लिखे हुए हैं ये एक गलत वर्तनी के शब्द हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। देखिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, सिर तोड़ में कौन सा समास है? जो आपका सिर तोड़ शब्द है इसमें कौन सा समास होगा? देखिए ऑप्शन है ए करण तत्पुरुष समास, बी अपादान तत्पुरुष समास, सी संप्रदान तत्पुरुष समास या डी कर्म तत्पुरुष समास। तो राइट आंसर टिक करेंगे। तो देखिए बच्चों इसका राइट जो आंसर होगा ऑप्शन डी कर्म तत्पुरुष। तो इसमें कर्म तत्पुरुष जो होगा सिर तोड़ में, ठीक है, जो कि सिर को तोड़ने का एक कार्य हो रहा है इसमें, तो ये कर्म तत्पुरुष इसमें आएगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे आप। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ।
महात्मा में कौन सा समास है? जो महात्मा शब्द है आपका, इसमें कौन सा समास होगा? राइट आंसर देखेंगे, ऑप्शन ए है तत्पुरुष समास, बी अव्ययीभाव समास, बी बहुव्रीहि समास या डी कर्मधारय समास। तो राइट आंसर टिक करेंगे। तो देखिए बच्चों, इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन डी होगा, कर्मधारय समास। जो महात्मा शब्द है इसमें डी ऑप्शन कर्मधारय समास इसमें राइट आंसर होगा। याद रखेंगे आप, महात्मा जो शब्द होगा इसमें कर्मधारय समास आप लगाएंगे, ठीक है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, इनमें से अलंकार के कौन सा भेद नहीं है? तो इनमें जो ऑप्शन दे रखे हैं उनमें से अलंकार का भेद नहीं है, तो उसको आपको छांटना है जो अलंकार नहीं है, ठीक है। तो ये ऑप्शन है छेकानुप्रास, बी शब्द अलंकार, सी लाटानुप्रास या डी इनमें से कोई नहीं। तो आप आंसर समझ गए होंगे, इसमें सही आंसर होगा ऑप्शन बी शब्द अलंकार जो है इसमें अलंकार का एक भेद नहीं है, ठीक है, ध्यान रखें। और जो आपके छेकानुप्रास है, सॉरी जो शब्द अलंकार का भेद है, ये अलंकार का एक भेद होगा, ठीक है। इसमें भेद पूछा है कि अलंकार का कौन सा भेद है, तो इसमें शब्द अलंकार जो है एक अलंकार का भेद है, और आपके छेकानुप्रास और लटानुप्रास ये जो है आपके अलंकार के एक भेद नहीं है, ठीक है, ध्यान रखेंगे आप। राइट आंसर इसका ऑप्शन बी होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। बच्चों अपना स्कोर जरूर चेक करते चलें कि आप कितने सही कर पा रहे हैं, और अपना कमेंट में ज़रूर स्कोर बताएं कि आप कितने सही कर पाए हैं 25 क्वेश्चन में। तो ये 25 क्वेश्चन की सीरीज़ हम डेली लेते हैं, ठीक है। ये थोड़ा टाइम अगर हमें नहीं मिलता है तब नहीं ले पाते हैं, वरना हम डेली इस चीज़ को चलाने की प्रयास करते हैं, ठीक है। तो देखिए अगला क्वेश्चन है, अर्थ अलंकार के कितने भेद होते हैं? तो ऑप्शन आपके सामने है, देखिए ए दस, बी ग्यारह, सी बारह या डी पंद्रह। तो अर्थ अलंकार के आप भेद देखेंगे कितने होंगे। तो देखिए इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन सी बारह जो है अर्थ अलंकार के भेद होते हैं, ठीक है। राइट आंसर ऑप्शन सी होगा इसका, बारह अर्थ अलंकार के भेद होते हैं, जरूर ध्यान रखेंगे। चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला है आपका, इनमें से रस के कौन सा भेद नहीं है? तो इसमें कौन सा है जो कि रस का एक भेद नहीं है? तो राइट आंसर टिक करेंगे, ए करुण, बी रूपक, सी उल्लेख या डी इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर टिक करेंगे। सॉरी इसमें हम गलत पढ़ गए, इनमें से रस का भेद पूछा है, ठीक है। तो भेद कौन सा है इसमें रस का? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए करुण। करुण जो है आपका एक रस का भेद है, और ये जो आपके बी रूपक, सी उल्लेख और डी ये ऑप्शन इसमें गलत होंगे, ठीक है। राइट आंसर आपका ए होगा, अरुण, करुण। चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगला क्वेश्चन है, स्थान के आधार पर बताइए कि मूर्धन्य व्यंजन कौन से हैं। तो ऑप्शन आपके सामने है, इसमें से आपको मूर्धन्य व्यंजन आपको छांटना है जो मूर्धन्य मूर्धा से बोले जाते हैं। तो देखिए ऑप्शन आपके सामने है, राइट आंसर टिक करेंगे।
देखिए इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन सी, डे और ढ। डे और ढ जो होगा आपके मूर्धन्य व्यंजन होंगे जो कि आपके जीभ से बोले जाते हैं, तो इनका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी और ड, डे और ढ। ठीक है, चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, निम्न में से अल्प प्राण वर्ण कौन सा है? तो अल्प प्राण आपको छांटने हैं, ऑप्शन आपके सामने ए बी सी डी, तो राइट आंसर टिक करेंगे। तो देखिए इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन सी, के और ग जो है एक आपके अल्प प्राण वर्ण है। ठीक है, राइट आंसर आपका सी होगा। चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला है आपका, निम्न में से नासक्य व्यंजन कौन सा है? तो नासिक्य व्यंजन आपको छांटना है, राइट आंसर टिक करेंगे ए बी सी डी, इनमें से कौन सा राइट आंसर होगा? तो देखिए इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन डी, जो यहाँ लिखा हुआ है ये एक नासिक्य व्यंजन होता है। ये वर्ग आपके जो व्यंजन होते हैं उसके वर्ग में पांच में ये आता है, जो आपके पांच वर्ग होता है वो नासिक्य व्यंजन का वर्ग होता है। ठीक है, जो सभी पांच वर्ग में जितने भी अक्षर आपके आते हैं वो सभी नासिक्य होते हैं। चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, हिंदी वर्णमाला में अयोग्य वर्ण कौन से हैं? तो अयोग्य आपको छांटने कौन कौन से हैं आपके अयोग्य शब्द। देखिए ऑप्शन ए आपके सामने है, बी सी और डी, इनमें से राइट आंसर आपको टिक करना है, कौन सा सही आंसर होगा। तो देखिए इसका राइट आंसर जो होने वाला है ऑप्शन सी, अंगा अंगा जो लिखा हुआ है, अय और अंगा जो लिखा हुआ है, इनमें से ये जो है आपके अयोग्य शब्द कहलाते हैं। ठीक है, याद रखेंगे आप। चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगला क्वेश्चन है, निम्न में से बताइए किस शब्द में द्वितीय व्यंजन है। तो द्वितीय व्यंजन आपको छांटना है, पुनः, उत्साह, इलाहाबाद और दिल्ली। राइट आंसर अपना टिक करेंगे। आप समझ गए होंगे, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है क्वेश्चन और घुमा फिरा कर ये कई बार पूछ लिया गया है। ठीक है, तो इन इसका सभी को पता होगा। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी दिल्ली। ठीक है, याद रखेंगे जो आपके द्वितीय व्यंजन है ये दिल्ली शब्द में आपका द्वितीय व्यंजन लगा हुआ है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला है आपका, निम्न में से कौन सा घोष वर्ण है? तो घोष वर्ण आपको छांटना है, ए ख, बी ठ, सी मैं या डी छ। तो राइट आंसर टिक करेंगे। देखिए इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन सी मैं। मैं जो है आपका एक घोष वर्ण है। ठीक है, ध्यान रखेंगे आप, राइट आंसर आपका सी ऑप्शन मैं होगा। चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला है आपका, कौन सा अमानक वर्ण है? तो अमानक वर्ण आपको छांटना है कि कौन सा है जो कि अमानक वर्ण कहलाता है। तो देखिए ऑप्शन आपके सामने A B C D, right answer tick करेंगे। देखिए इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन सी भय। भय जो है एक अमानक वर्ण कहलाता है, तो आप इसे जरूर ध्यान रखेंगे, ये कई बार एग्जामों में पूछा गया है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला है आपका, हिंदी में मूलतः वर्णों की संख्या कितनी है? तो राइट आंसर टिक करेंगे।
बड़ा आसान सा क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर। ए पचास, बी इक्यावन, सी बावन या डी तिरपन। राइट आंसर टिक करें। तो देखिए इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी बावन, ठीक है, ध्यान रखेंगे। मूलतः अगर आपसे पूछ लिया जाए तो बावन आप टिक करेंगे। चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, क्षत्रिय ध्वनि जो है किसके अंतर्गत आती है? तो देखिए राइट आंसर आपके सामने ए बी सी डी, आप राइट आंसर टिक करेंगे। देखिए इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन डी संयुक्त वर्ण। तो ये संयुक्त वर्ण में आती है आपकी क्षत्रिय, ठीक है, ध्यान रखेंगे, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ज्ञानी, ये ज्ञानी जो वर्ण है किन वर्णों के सहयोग से बना हुआ है? तो राइट आंसर आप टिक करेंगे A option, B option, C option या डी ऑप्शन। तो राइट आंसर कौन सा होगा इसका? तो देखिए आप समझ गए होंगे इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन बी, जय प्लस अन्य जो शब्द है ये इससे बना हुआ ज्ञानी शब्द है, ठीक है। आप ऊपरले उसको नहीं छोड़ेंगे, देखेंगे जो हलंत लगा हुआ है उस शब्द को आप चयन करेंगे, ठीक है। हलंत वाले शब्द को आप जय वाले को चयन करेंगे, बगैर हलंत वाले को आप चयन नहीं करेंगे क्योंकि वो आपका गलत आंसर हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे इस बात का आपको ध्यान देना होगा। चलेंगे आगे की तरफ। अगला है अघोष वर्ण कौन सा है? तो अघोष वर्ण छाटेंगे, ए स, बी आ, सी जय या डी है। तो राइट आंसर टिक करेंगे, अघोष वर्ण कौन सा है? तो देखिए इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन ए, जो स शब्द लिखा हुआ है ये एक अघोष वर्ण है और जो आपके आ, जय और है लिखे हैं ये घोष वर्ण है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। घ, घ का उच्चारण किस स्थान से होता है? तो आप देखेंगे कि घ जो आप बोलेंगे तो इसका उच्चारण किस स्थान से होगा। तो देखिए इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन आपके सामने दे रखे हैं, राइट आंसर टिक करेंगे। तो आप इसे एक बार बोल के जरूर देखेंगे, आपको पता चल जाएगा कि ये किस मुंह के किस भाग से आपको बोलने में आपको आ रहा है, ठीक है। तो देखिए इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन डी, कंठ से ये बोलेगा, ठीक है। जो घ आप जब बोलेंगे मुंह खोल के तो ये अंदर से एक आवाज़ आती है घ, तो आप समझेंगे कि ये कंठ से आ रही है, ठीक है, आपके जो नीचे जो गले का भाग होता है उससे, ठीक है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। जिन शब्दों के अंत में आ आता है उन्हें क्या कहते हैं? तो देखिए ऑप्शन आपके सामने ए बी सी डी अनुसार एकांत, अतस्थ या अयोग्य बात। तो राइट आंसर टिक करेंगे, सभी को पता होगा इसका आंसर। देखिए इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन बी, अक्रांत शब्द कहलाते हैं जिनके अंत में आ शब्द आता है, ठीक है। राइट आंसर आपका बी होगा, अक्रांत शब्द, ठीक है। तो आपको कैसी लग रही है सीरीज आप ज़रूर बताएं, कमेंट ज़रूर करें वीडियो पर और लाइक ज़रूर करें, चैनल को subscribe ज़रूर करके जाएं और अपने साथियों के साथ शेयर ज़रूर करें और क्विज़ को डेली ज़रूर दें। और सीआरपीएफ Paramedical में ये लाभदायक होगी और आप हमारे अगर सीआरपीएफ Paramedical की क्लासें लेना चाहते हैं तो Playlist बनी हुई है, वहाँ से आप जाके वॉच कर सकते हैं, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।